Kese Ho traders, स्वागत है आपका Trading Masters channel पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ट्रेडिंग। सबसे पहले हम मार्केट को एनालाइज करेंगे, उसके बाद ही ट्रेड मारेंगे। और अगर आपको मेरा one on one coaching class join करना है तो प्राइस और डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्ट्रॉन्ग सेलर्स का मोमेंटम है, उसके बाद ग्रीन कैंडल आने की कोशिश कर रही है। तो देखते हैं ये कैंडल कैसे क्लोज होती है। कहीं पे भी ब्लाइंडली ट्रेड मत मारिएगा, एनालाइज कीजिए फिर ही ट्रेड मारिए। कोई बात नहीं, हम देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे बायर्स ही आ रहे हैं, पीछे कोई इतना अच्छा लेवल नहीं है, तो मैं यहाँ पे दो ट्रेड मार दूंगा हायर ऑप्शन के लिए। मैं क्यों बायर्स के साथ गया, आप देख सकते हो लेफ्ट में सेलर्स का मोमेंटम है तो राइट में बायर्स का मोमेंटम या ट्रेंड आएगा ज़रूर। यहाँ पे देखिए बायर्स का मोमेंटम, सेलर्स का मोमेंटम, तो यहाँ पे भी एटलीस्ट ये राउंड नंबर लेवल तक तो बायर्स आने की कोशिश करेंगे। इसके लिए मैं यहाँ पे हायर ऑप्शन गया हूँ। मुझे पर्सनली लगता है कि यहाँ पे बायर्स ही आएंगे। तो देखते हैं, वीडियो लास्ट तक देखिएगा, लास्ट में मैं इस ट्रेड को वापस अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं बायर्स को ही आना चाहिए, ये रिजेक्ट होके ऊपर जानी चाहिए कैंडल, ठीक है। बायर्स आ रहे, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लास्ट में हमने दोनों ट्रेड विन कर ली। अब मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ मैं क्यों बायर्स के साथ गया। तो देखिए यहाँ पे एक चीज़ आपको यहाँ पे देखने जैसी है कि बायर्स का मोमेंटम, फिर ऑन the spot sellers का मोमेंटम आया। अब देखो यहाँ से वापस बायर्स आने के लिए तैयार हो गए। जैसे ही ये बायर्स आए ना, मैं समझ गया, क्योंकि कोई लेवल नहीं है पीछे, पीछे कोई भी लेवल नहीं है। जो नेक्स्ट राउंड नंबर लेवल है वो भी यहाँ पे अभी भी थोड़ा सा गैप है। तो मुझे समझ में आ गया कि ये गैप ज़रूर फिल होगा, मार्केट ट्राई करेगी। या तो ये गैप फिल नहीं होगा ना तो भी एटलीस्ट एक कैंडल तो ग्रीन ज़रूर आएगी, क्योंकि राउंड नंबर लेवल थोड़ा सा दूर था। अगर ये राउंड नंबर लेवल स्ट्रॉन्ग भी है तो ये ग्रीन के बाद नेक्स्ट कैंडल ग्रीन आके रिजेक्ट होके नीचे जाएगी। ये ग्रीन नहीं, क्योंकि बहुत बड़ा गैप था। तो ये गैप मुझे पता था कि फिल होने के चांसेस है। और जैसे मैंने बोला यहाँ पे लेफ्ट में डाउन मोमेंटम आ रहा है तो राइट में भी बायर्स का मोमेंटम या ट्रेंड ज़रूर आएगा। ये चीज़ मुझे बहुत अच्छे से पता थी, इसके लिए मैं डायरेक्ट यहाँ पे बायर्स के साथ ही गया और आप देख सकते हो यहाँ पे दोनों ट्रेड विन की। हमेशा ऐसे सिचुएशन में ट्राई करो मार्केट का लॉजिक पहचानने का कि मार्केट कौन सा स्ट्रक्चर और लॉजिक फॉलो कर रहा है, और उसको फॉलो करो, ज़रूर आप विन करोगे। लेकिन अगर आप चलो एक बार लॉस भी हो गया ना तो भी आप नेक्स्ट ट्रेड विन कर जाओगे अगर अच्छे से एनालाइज किया तो। मैं हमेशा बोलता हूँ कि मार्केट की बारीकी को समझो, ऐसा नहीं कि आपने सिर्फ मोमेंटम देख लिया और ट्रेड मार दी, ऐसे कभी नहीं ट्रेडिंग होती। ट्रेडिंग में हमेशा आपको मार्केट की बारीकी को देखना पड़ेगा कि मार्केट क्या फॉलो कर रही है और कैसे फॉलो कर रही है और क्यों फॉलो कर रही है।
जब आप वो चीज़ को पहचान लोगे ना तो आपके लिए प्रिडिक्शन बहुत ईजी हो जाएगा। जैसे कि आप, मैंने यहाँ पे देखा कि मोमेंटम है तो यहाँ पे भी मोमेंटम आएगा, लेकिन ये सिर्फ एक रीज़न नहीं था, मैंने पीछे लेवल भी चेक किया, कोई लेवल भी नहीं था। और यहाँ पे ये मार्केट देख रहे हो कोई लेवल को रिस्पेक्ट भी नहीं कर रहा था। इसके लिए मुझे पता था कि एटलीस्ट ये राउंड नंबर लेवल तक तो बायर्स आएंगे। इसके लिए मैं डायरेक्टली नेक्स्ट कैंडल पे दो ट्रेड ले ली बायर्स की और दोनों ट्रेड यहाँ पे विन किया और दो ट्रेड में करीब यहाँ पे हमने इक्कीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट बनाया। तो यहाँ पे मैं क्लोज़ कर रहा हूँ। और अगर आपको मेरा one on one coaching class join करना है तो मेरा टेलीग्राम लिंक और ईमेल डिस्क्रिप्शन में मुझे कांटेक्ट करने के लिए आपकी मैं वन ऑन वन क्लास लूँगा, जिसमें मैं सिर्फ आपको ही सिखाऊंगा, कोई और नहीं होगा। मेरे कोचिंग क्लास के प्राइस है वन फिफ्टी डॉलर। आप गूगल पे जाके लिख सकते हो one fifty dollar into I N R, आपको पता चल जाएगा। मेरा स्टूडेंट का रिजल्ट देखना है तो टेलीग्राम चैनल लिंक डिस्क्रिप्शन में, Trading Masters का ऑफिशियल चैनल ज्वाइन करना है तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। Thank you, God bless you all and have a successful trading.